आज जब मैंने फ्रिज खोल के देखा ना तो उसमें काफ़ी सारा धनिया पड़ा था, तो मुझे लगा धनिया के साथ चलिए एक बहुत ही टेस्टी सी Tea time snacks recipe बनाते हैं जो बाहर से एकदम क्रिस्पी रहेगी और अंदर से सॉफ्ट रहेगी और साथ में बहुत ही चटपटी रहती है। तो यहाँ पे मैंने एक कप बारीक कटा हुआ हरा धनिया ले लिया है। अब खरल में आपको लेना है दो हरी मिर्ची, आप लहसुन डालना चाहते हो तो यहाँ पे लहसुन भी डाल सकते हो, आधा चम्मच जीरा, थोड़ा सा नमक और इसे हल्का दरदरा हम कूट लेंगे। मिक्सर में बिल्कुल मत करना क्योंकि आपको हल्का दरदरा चाहिए, तो खरल में करोगे ना तो ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इसमें थ्री फोर्थ कप बेसन डालेंगे और उसके साथ और उसको और अच्छा सा क्रिस्पी बनाने के लिए मैं इसमें तीन बड़े चम्मच डाल रही हूँ चावल का आटा। इससे काफ़ी क्रिस्पी सा बनता है। एक चम्मच सफ़ेद तिल डाल दिया है, आधा चम्मच नमक या स्वाद के अनुसार नमक, आधा चम्मच से थोड़ी सी कम हल्दी पाउडर डाल दी है, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच हम इसमें डालेंगे तेल। तेल से ये क्या होगी ना काफ़ी सॉफ्ट सी बनेगी। सारी चीज़ों को पहले अच्छे से आपको मिक्स करना है, इस तरीके से रब करते हुए अच्छे से जब मिक्स हो जाए तब आपको थोड़ा-थोड़ा पानी डालना है। इसका जैसा आटा लगता है ना उसी तरीके से लगाना है, हल्का चिपचिपा सा आटा। अभी मैं आपको दिखा दूंगी कैसा, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, बस इस तरीके से ये कंबाइंड हो जाए, हल्का चिपचिपा सा आटा लग जाए, वैसा तैयार हो चुका है। अब स्टीमर में मैंने पानी गर्म होने रख दिया है, यहाँ पे प्लेट को ग्रीस कर लिया है। अब इस पे हम इसे फैला लेंगे। ग्रीस करना बहुत ज़रूरी है, हाथ हल्का सा गीला करके इसे हम इवनली फैला देंगे। अब इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा तिल भी डाल दिया ताकि दिखने में अच्छा लगे, कम्प्लीटली ऑप्शनल है। स्टीमर में पानी गर्म हो गया, इसे हम रख देंगे और हाई फ्लेम पे दस से बारह मिनट के लिए इसे स्टीम होने देंगे। चेक कर लेना कि स्टीम हुआ है कि नहीं। जब आप हाथ लगाओ आपको ड्राई लगनी चाहिए, नहीं तो आप इस तरीके से नाइफ़ इंसर्ट करके भी देख सकते हो। अगर नाइफ़ पे नहीं चिपक रहा है मतलब आपकी वड़ी तैयार हो चुकी है। हल्का ठंडा होने देंगे, उसके बाद हम इसे पीसेस में कट कर लेंगे। तो आप चाहे तो बड़े पीसेस में भी कट कर सकते हो या आप चाहे तो छोटे पीसेस में भी कट कर सकते हो। मैं यहाँ पे एकदम छोटे-छोटे पीसेस में कट कर रही हूँ। अभी यहाँ पे मैंने एक बड़ा चम्मच तेल गर्म होने रखा है। ये जो वड़ी है अब हम इसको इसमें फ्राई करेंगे। तो फ्लेम हाई रखनी है, हाई फ्लेम पे ही फ्राई करना है क्योंकि ये ऑलरेडी पक चुकी है, कहीं से भी कच्ची नहीं है। बस इसका आउटर लेयर हमें क्रिस्पी करना है, इसीलिए आप चाहे तो इसे डीप फ्राई कर सकते हो। वैसे इसे डीप फ्राई ही किया जाता है, बट मैं इसे इस तरीके से शैलो फ्राई ही कर रही हूँ, थोड़ा सा हेल्दी हो जाए इसीलिए आप डीप फ्राई भी कर सकते हो। एक से दो मिनट लगेगा इसे दोनों तरफ से फ्राई होने में, ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता है। एक तरफ से फ्राई होते ही हम इसे पलट देंगे, दूसरी तरफ से भी फ्राई कर लेंगे और ये देखिए हमारी वड़ी जो है वो बनके तैयार हो चुकी है। एकदम क्रिस्पी रहती है और अंदर से ऐसी ना कि मैं आपको क्या ही बताऊँ, बहुत टेस्टी। अब जो लास्ट का बचा हुआ थोड़ा सा तेल है बाकी की मैं इसी में ही फ्राई करूँगी, मैं और ज़्यादा तेल यहाँ पे नहीं डालने वाली हूँ। आप चाहे तो ज़्यादा तेल भी यहाँ पे डाल के इसे फ्राई कर सकते हो और टेस्ट आपको एकदम सेम मिलेगा। रिजल्ट में हाँ कलर में हल्का सा डिफरेंस मिलेगा क्योंकि हमने इसे बहुत ही कम तेल के साथ पकाया है, बट टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं लगेगा। तो ये था मेरा आज का वीडियो, अगर पसंद आया तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। मैं मिलती हूँ अगले वीडियो में, बाय बाय।